Hello my dear students, welcome to the IMB education. आज के इस वीडियो में हम करें हैं class twelfth biotechnology principle and process के NEET previous years question last thirty three years के। इस चैप्टर के अंदर टोटल 83 क्वेश्चन है जो कि हम इसी वीडियो के अंदर कंप्लीट करेंगे। अगर आपने इससे पहले वाले अदर चैप्टर नहीं देखे तो आपको आई बटन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। अगर आपको Biology एंड Chemistry के नोट्स चाहिए pure NCERT based for NEET exam, तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो वीडियो का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। हमारा टॉपिक है प्रिंसिपल ऑफ बायोटेक्नोलॉजी और जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो आ चुका है हमारा 2015 में। क्वेश्चन पूछा गया the DNA molecule to which the gene of interest is integrated for cloning is called. यानी डीएनए मॉलिक्यूल जिसके साथ जीन ऑफ इंटरेस्ट जो है वो इंटीग्रेट किया जाएगा क्लोनिंग के लिए, उसको क्या बोला जाता है? टेम्पलेट, कैरियर, ट्रांसफॉर्मर या फिर वेक्टर। तो उस चीज़ को बोला जाता है वेक्टर। ओके, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर टू है, 2015 का ही है। The cutting of DNA at specific location become possible with the discovery of. DNA को कट करना एक स्पेसिफिक लोकेशन से ये कब पॉसिबल हो पाया, किस चीज़ की डिस्कवरी होने के बाद ये पॉसिबल हो पाया? Selectable marker, ligases, restriction enzyme या फिर प्रोब्स के बाद में। तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स जो है उनकी डिस्कवरी के बाद में ये पॉसिबल हो पाया, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है थर्ड, जो कि हमारा A I P M T two thousand twelve में आ चुका है। Which one of the following is a case of wrong matching. यहाँ पे रॉन्ग मैच बताना है कि रॉन्ग मैच कौन सा है। फर्स्ट सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन के अंदर बोला गया fusion of two diverse cells, B बोला गया vector DNA site for tRNA synthesis, C बोला गया micro propagation, in vitro production of plants in large number, and option D बोला गया callus unorganised mass of cells produced in tissue culture. हमें यहाँ पर बिल्कुल रॉन्ग बताना है, तो यहाँ पे है वेक्टर डीएनए। एक्चुअल में जो वेक्टर का काम क्या होता है, carrying a foreign DNA segment. जो एक डीएनए सेगमेंट होता है, जो फॉरेन डीएनए सेगमेंट होता है, उसको रेप्लिकेट करना इनसाइड द होस्ट, ये काम होता है। Not a site for tRNA synthesis के लिए ये वेक्टर डीएनए यूज नहीं होता है। ये रॉन्ग लिखा गया तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, which one of the following techniques made it possible to genetically engineering living organism. कौन सी ऐसी टेक्निक है जिसके द्वारा जो है हम जो है वो ज़्यादातर जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर पॉसिबल हो पाया? Recombination DNA techniques, X-ray diffraction, heavier isotope labelling या फिर हाइब्रिडाइजेशन। तो सिंपल है, डीएनए को रिकॉम्बिनेशन की जो टेक्निक है उसी के द्वारा जो है वो हम पॉसिबल हो पाए कि हम जेनेटिक इंजीनियरिंग लिविंग ऑर्गेनिज्म में कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, which of the following are used in gene cloning. Gene को क्लोन करने में कौन सा यूज किया जाता है? न्यूक्लियोइड्स, लोमासोम्स, मीजोसोम या फिर प्लाज्मिड। तो बहुत ही आसानी से आंसर आ जाएगा, प्लाज्मिड का काफ़ी यूज किया जाता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है, Manipulation of DNA in genetic engineering become possible due to the discovery of. Manipulation DNA के अंदर जो है वो जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर कब पॉसिबल हो पाया? Restriction endonuclease, DNA ligase, transcriptase या फिर प्राइमरेज। तो सिंपल है, डीएनए रेस्ट्रिक्शन जो एंडोन्यूक्लियस की डिस्कवरी के बाद ये पॉसिबल हो पाया। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, the bacteria generally used for genetic engineering. ऐसा कौन सा बैक्टीरिया जिसको जनरली यूज किया जाता है जेनेटिक इंजीनियरिंग में? एग्रोबैक्टीरियम, बेसिलस, स्यूडोमोनास या फिर क्लोस्ट्रीडियम। तो याद रखना वो कौन सा है, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए एग्रोबैक्टीरियम। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। Which of the following is related to genetic engineering. Genetic engineering से रिलेटेड कौन सा है? हेटेरोसिस, म्यूटेशन, प्लास्टिड या फिर प्लाज्मिड। तो प्लाज्मिड जो है वो इंपॉर्टेंट है जेनेटिक इंजीनियरिंग से रिलेटेड। ओके, क्वेश्चन नंबर हमारा नाइन्थ पूछा गया है, genetic engineering is possible because. Genetic engineering possible हो पाई क्योंकि we can cut DNA at specific site by endonuclease like DNase. Restriction endonucleases purified from bacteria can be used in in vitro. The phenomena of transduction in bacteria is well understood and we can see DNA by electron microscope. Genetic engineering के लिए पूछा है तो वहाँ पर रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जो है वो प्योरीफाई किया जाता है बैक्टीरिया से और वहाँ पे हम उसको इन विट्रो की तरह यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस वाला। तो यहाँ पे हमारा जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन ए। जो यहाँ पे फर्स्ट लिखा गया है वो करेक्ट स्टेटमेंट है, बट वो जेनेटिक इंजीनियरिंग उसके द्वारा, केवल उसके द्वारा पॉसिबल नहीं हो सकती। तो करेक्ट जो मेन आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर टेंथ है, when scientist make an animal superior by view of genotype introducing some foreign DNA it is called. अगर हम एक एनिमल को सुपीरियर बनाते हैं उसके जीनोटाइप के अंदर और वहाँ पे हमने एक फॉरेन जीन उसके अंदर इंट्रोड्यूस किया है, उस टेक्नोलॉजी को क्या बोलेंगे? Immunization, genetic engineering, tissue culture या फिर बायोटेक्नोलॉजी। वो जो कंप्लीट प्रोसेस है उसको हम बोलते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग, जो बायोटेक्नोलॉजी के अंदर आती है। बट यहाँ पे मेन अगर इंपॉर्टेंट पूछा जाएगा तो हमारा आंसर आएगा जेनेटिक इंजीनियरिंग की वजह से ये पॉसिबल हो पाए। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन है, which of the following organelle is related with the genetic engineering. Genetic engineering से कौन सा रिलेटेड ऑर्गेनल है? Mitochondria, plasmid, Golgi body, lysosome. तो सिंपल है प्लाज्मिड। ओके, अब जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है वो है tools of recombination DNA technology, यानी कौन से टूल्स यूज किए जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से neet 2020 में क्वेश्चन आ चुका है। फर्स्ट क्वेश्चन है, identify the wrong statement with regard to restriction enzyme. Restriction enzyme को ध्यान में रखते हुए हमें रॉन्ग स्टेटमेंट बतानी है। ऑप्शन ए है each restriction enzyme function by inspecting the length of a DNA sequence. B है they cut the strand of DNA at palindromic site. They are useful in genetic engineering. Sticky ends can be joined by using DNA ligase. अब चारों की चारों स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट लिखी हुई है। ओके, तो आप कहोगे इनमें से रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सी है, बट हमसे रॉन्ग स्टेटमेंट पूछा गया रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स के लिए, और स्टिकी एंड को ज्वाइन करना डीएनए लाइगेज का काम है, और डीएनए लाइगेज कहीं से कहीं तक रेस्ट्रिक्शन एंजाइम नहीं है। तो हमसे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के लिए पूछा गया, तो sticky end can be join by using enzyme, ये हमारा जो यहाँ पे डीएनए लाइगेज वाला ये गलत है, क्योंकि रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का इससे कोई लेना देना नहीं है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है थर्टीन, ये भी neet 2020 का है।
Choose the correct pair from the following, हमें करेक्ट बताना है कि यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट कौन सा हुआ है। लाइगेजेस में लिखा है join the two DNA molecule, polymerases के अंदर लिखा गया break the DNA into fragments, nucleases के अंदर लिखा गया spread the two strand of the DNA and exonucleases के अंदर लिखा गया make cut at specific position within the DNA. Exonuclease within the DNA नहीं होता, न्यूक्लियेजेस टू स्ट्रैंड जो डीएनए होता है उसको सेपरेट नहीं करता। Polymerases break the DNA into fragments, ये भी गलत है क्योंकि वहाँ पे ब्रेक नहीं करता पॉलीमरेज कभी भी, वो रेप्लिकेशन में काम आता है। लाइगेजेस जो लिखा हुआ है join the two strand molecule, ये बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है, हमसे करेक्ट पूछा तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर चलते हैं 14 में। 14 में हमसे पूछा गया है the specific palindromic sequence which is recognised by E Co R one is, जो ई को आर वन है उसके द्वारा कौन सा पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस जो है वो रिकॉग्नाइज किया जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पे दिया है G double A double T C, B दिया गया G C A A C C and फिर दिया गया C double T A G and फिर दिया गया C G A T C C. लगभग सभी पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस में तो लिखे गए हैं, बट अगर यहाँ पर देखिए जो डीएनए, यहाँ पर आपको बता दूं कि ये जो डायग्राम दिया हुआ है ncert के अंदर और वहाँ पे उस डायग्राम के ऊपर ब्रैकेट में लिखा गया कि ई को आर वन के लिए जो स्पेसिफिक पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस है वो हमेशा रहेगा आपका G double A double T C. तो इस चीज़ को आप हमेशा याद रखना। यहाँ पे हमारा जो आंसर आएगा, करेक्ट आंसर आएगा वो ऑप्शन ए आएगा, प्योर ncert में ही है बट वो डायग्राम के पास दिया हुआ है तो आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, जहाँ पे स्टिकी एंड वगैरह सब कुछ दिखाया गया। क्वेश्चन नंबर 15 है the sequence that control the copy number of the linked DNA in the vector is termed as, यानी जो वेक्टर के साथ में हमने डीएनए लिंक्ड किया है उसमें अगर हमें बहुत सारे कॉपी नंबर बनाने हैं तो उसको कौन कंट्रोल करता है? Selectable marker, ORI site, palindromic sequence या फिर रिकॉग्नाइजेशन साइट। तो यहाँ पर जो उसको कंट्रोल करता होता है ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन साइट यानी ओ आर आई साइट। तो हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 16 भी neet 2020 के लिए, यानी काफ़ी क्वेश्चन इस छोटे से चैप्टर से आए हुए हैं। In gel electrophoresis separated DNA fragments can be visualised with the help of. Electrophoresis के अंदर जब हम डीएनए फ्रेगमेंट को सेपरेट करते हैं तो उसको कैसे विजुअलाइज कर सकते हैं? Acetocarmine in bright blue light, ethidium bromide in UV radiation, acetocarmine in UV radiation, ethidium bromide in infrared radiation. Simple है, इथिडियम ब्रोमाइड को अंदर डाल के हम यूवी रेडिएशन के अंदर हमें देखेंगे तो ऑरेंज कलर में दिखाई देगा, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है 17। यहाँ पे पूछा गया following statement describe the characteristics of enzyme restriction endonuclease, identify the incorrect statement. हमें यहाँ पे इनकरेक्ट बतानी है। ऑप्शन दिया गया the enzyme recognise a specific palindromic nucleotide sequence in one DNA, the enzyme cut DNA molecule at identify position within the DNA, the enzyme bind DNA at specific site and cuts only one of the two strand, and option D दिया गया the enzyme cut the sugar phosphate backbone at specific site on each strand. हमें यहाँ पे इनकरेक्ट बतानी है, तो इनकरेक्ट में देखिए the enzyme bind DNA at specific site and cut only one strand गलत लिखा गया है। बोथ स्ट्रैंड, टू स्ट्रैंड जो होते हैं दोनों के दोनों स्ट्रैंड को कट किया जाता है, नॉट ओनली वन स्ट्रैंड। यहाँ पे ये ओनली वन जो लिखा हुआ है वो गलत लिखा हुआ है, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है 18, a selectable marker is use to. Selectable marker को कैसे यूज किया जाता है? Helps in eliminating the non transformants so that the transformants can be regenerate, identify the gene for a desired trait in an alien organism, select a suitable vector for transformation in a specific crop, या फिर mark a gene on a chromosome for isolating using restriction enzyme. Selectable marker के अंदर साफ साफ लिखा गया कि सेलेक्टेबल मार्कर किस लिए यूज होता है, help in eliminating the non transformation so that the transform can be regenerate. तो यहाँ पर ये जो हमारा आंसर आएगा ऑप्शन ए, ये बिल्कुल करेक्ट आ जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 19 देख लेते हैं। Given below are four statement pertaining to separation of DNA fragment using gel electrophoresis. Identify the incorrect statements. हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। फर्स्ट स्टेटमेंट लिखा गया है DNA is negatively charged molecule and so it is loaded on gel electrode towards the anode terminal. Second है DNA fragments travel along the surface of the gel whose concentration does not affect the movement of DNA. Third है smaller the size of DNA fragment larger is the distance travel through it. And fourth है pure DNA can be visualized directly by exposing the UV radiation. हमें इनकरेक्ट बतानी है कि कौन कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पे लिखी हुई है। First DNA is negative charge molecule बिल्कुल करेक्ट है, so it is loaded on the gel towards the anode. यहाँ पर हमें फोर्स करते हैं, डीएनए फ्रेगमेंट्स को डिवाइड किया जाता है एंड देन उसको फोर्स किया जाता है, और जहाँ पे जो लार्जर मॉलिक्यूल्स होते हैं वो उतनी ज़्यादा एनोड के पास में होते हैं। तो ये लिखा हुआ कि so it is loaded on the gel towards the anode pole, ये बिल्कुल गलत है। यहाँ तक फर्स्ट तो यहाँ पर तक तो सही है, बट उसके आगे जो लिखा हुआ है वो गलत है। DNA fragments travel along the surface of the gel whose concentration does not affect movement. जी नहीं, जेल जो डाली जाती है इलेक्ट्रोफोरेसिस, उसके अंदर जो जेल एग्रोस जेल डाली जाती है उसकी कंसंट्रेशन अफेक्ट करती है मूवमेंट को। यहाँ पे लिखा है डज नॉट अफेक्ट, ये बिल्कुल गलत है। Smaller the size of fragment DNA smaller is the distance, ये बिल्कुल लार्जर, ये फ्रेगमेंट जो है ये बिल्कुल करेक्ट लिखी गई है। Pure DNA can be visualise directly, जी नहीं डायरेक्टली नहीं, पहले हम इथीडियम ब्रोमाइड डालेंगे और उसके बाद हम यूवी रेडिएशन के अंदर, ये भी बिल्कुल गलत है। तो हमारी first second and fourth statement जो है वो यहाँ पर गलत है। तो हम ऐसा ऑप्शन जो है वो यहाँ पर ऑप्शन डी है, जहाँ पे फर्स्ट सेकंड एंड फोर्थ जो है वो हमारी गलत है, बाकी थर्ड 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 तो हमारे सब में करेक्ट है। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं 20। क्वेश्चन नंबर 20 में पूछा गया है which of the following is commonly used as a vector for introducing a DNA fragment in human lymphocyte. Humans के लिए जो है हम कौन सा वेक्टर यूज करेंगे? Retrovirus, TI plasmid, alpha phage, alpha phage या फिर P B R three two two. तो हम जो यूज़ करेंगे ह्यूमंस के लिए वो रेट्रोवायरस होगा। Okay, next question number 21 है the DNA fragment separated on an agarose gel can be visualise after staining with acetocarmine, aniline blue, ethidium bromide या फिर ब्रोमोफिनोल ब्लू। तो सिंपल है, आंसर आ जाएगा ethidium bromide.
DNA fragments are, DNA fragments कैसे होते हैं? नेगेटिव चार्ज न्यूट्रल होते हैं, आइदर पॉजिटिव और negative charge depend on the size या फिर पॉजिटिव चार्ज, नेगेटिवली चार्ज होते हैं डीएनए फ्रेगमेंट, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 23 देख लेते हैं। A gene whose expression help to identify transformed cell is known as. वो जीन जिसकी मदद से हम जो ट्रांसपोर्ट सेल को अच्छे से पता लगा सकते हैं उसको क्या बोलेंगे? वेक्टर, प्लाज्मिड, स्ट्रक्चरल जीन या फिर सेलेक्टेबल मार्कर, तो उसको बोला जाता है सेलेक्टेबल मार्कर। आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है 24, what is the criterion for DNA fragments movement on agarose gel during gel electrophoresis. कौन सा क्राइटेरिया होगा डीएनए फ्रेगमेंट की मूवमेंट में एग्रोजेल के अंदर इलेक्ट्रोफोरेसिस के अंदर? The smaller the fragment size the farther it moves, positively charge fragment move to the farther end, negatively charge fragment do not move, the larger the fragment size the farther it moves. तो सिंपल है, यहाँ पे बहुत आसानी से अभी हमने किया भी था जो करेक्ट साइड में दी, the smaller the fragment size the farther it moves, ये हमारा बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ था, आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 25 है, A foreign DNA and plasmid cut by the same restriction endonuclease can be joined to form a recombinant plasmid. जो हम डीएनए को ज्वाइन किसके द्वारा किए गए, E को R one, Taq polymerase, polymerase two या फिर लाइगेज, तो डीएनए लाइगेज के द्वारा ज्वाइन किया जाता है, आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 26 है, which of the following restriction enzyme produce blunt end. Blunt end कौन सा रेस्ट्रिक्शन एंजाइम प्रोड्यूस करेगा? S A L one, E को R five, X H O one या फिर H I N D third. तो सिंपल याद रखना, ई को आर वी जो होता है वो हमारा ब्लंट एंड प्रोड्यूस करता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा question number 27, which of the following is not a feature of the plasmid. Plasmid का फीचर कौन सा नहीं है? Transferable, single strand, independent replication या फिर सर्कुलर स्ट्रक्चर। जो प्लाज्मिड होता है वो हमेशा डबल स्ट्रैंड होता है, सिंगल स्ट्रैंड नहीं होता, तो ये फीचर बिल्कुल भी नहीं है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 28 है, which of the following is a restriction endonucleases. Endonucleases कौन सा है? डीएनएस फर्स्ट, आरएनएस, इन टू या फिर प्रोटीएस। तो यहाँ पर सिंपल सा आंसर आ जाएगा, एंडोन्यूक्लियस जो है वो हिन टू है, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा question number 29, the introduction of T DNA into plants involve. T DNA को अगर हम प्लांट्स के अंदर इन्वॉल्व कर रहे हैं, इंट्रोडक्शन करें, तो वहाँ पे हमें क्या चीज़ इन्वॉल्व करनी पड़ेगी? Exposing the plant to the cold for a brief, allowing the plant roots to stand in water, infection of the plant by Agrobacterium tumefaciens या फिर alternating the pH of the soil then the heat shocking. Agrobacterium tumefaciens जो होता है वो हमेशा एज ए वेक्टर की तरह यूज़ किया जाता है, तो infection of the plant by Agrobacterium tumefaciens किया जाएगा, तो आंसर आ जाएगा सिंपल ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 30 देख लेते हैं, which vector can clone only a small fragment of DNA. कौन सा ऐसा वेक्टर जो केवल स्मॉल फ्रेगमेंट ऑफ डीएनए को ही क्लोन कर सकता है? Bacterial artificial chromosome, yeast artificial chromosome, plasmid या फिर कॉस्मिड। ये दोनों तो हम ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट है वहाँ पे यूज़ करते हैं। यहाँ पर जो प्लाज्मिड होता है वह ज़्यादा आंसर आएगा सही, यहाँ पे हम सिंगल फ्रेगमेंट को यूज़ कर सकते हैं, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 31 है, commonly used vector for human genome sequence are. Human genome के लिए कॉमनली यूज्ड वेक्टर कौन से है? T DNA, back and Y A C, expression vector या फिर टी ए क्लोनिंग। तो अभी इनकी फुल फॉर्म पड़ी थी वो है B A C and Y A C, bacterial and yeast.
नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 32 देख रहे हैं। 32 में बोला गया है the colonies of recombinant bacteria appear white in contrast to blue colonies of non recombinant bacteria because. जो कॉलोनीज है रिकॉम्बिनेंट की वो वाइट कलर में दिखाई दे रही है जबकि नॉन रिकॉम्बिनेंट की ब्लू। ऐसा किस वजह से? Insertion inactivation of alpha galactosidase in recombination bacteria, inactivation of galactosidase enzyme in recombinant bacteria, non recombinant bacteria containing beta galactoside या फिर insertion activation of alpha galactosidase in non recombinant bacteria. तो सिंपल है, जो नॉन रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया होता है उनके पास बीटा गैलेक्टोसाइडेज होता है, उसकी वजह से ऐसा कलर दिखाई देता है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं 33। The DNA fragments generated by restriction endonucleases in a chemical reaction can be separated by, कैसे सेपरेट कर सकते हैं? इलेक्ट्रोफोरेसिस, रेस्ट्रिक्शन मैपिंग, सेंट्रीफ्यूगेशन या फिर पीसीआर के द्वारा। तो इलेक्ट्रोफोरेसिस के द्वारा हम उनको सेपरेट कर सकते हैं। आंसर आ जाएगा option A. Question number 34 है, यहाँ पे डायग्राम दिया गया है। The given figure is the diagrammatic representation of E. coli vector PBR3T2. Which one of the given option correctly identified its certain component? तो हमें यहाँ पे ये डायग्राम दिया गया है और यहाँ पे कुछ कंपोनेंट दिया गया, हमें करेक्टली बताना है कि बिल्कुल करेक्ट कौन सा है। ओ आर आई में लिखा गया ओरिजिनल रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, रोप में लिखा गया reduced osmotic pressure, Hin two and Hin one के लिए बोला है selectable marker and ampicillin and tetracycline के लिए बोला है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन। तो ये जो है वो ओ आर आई की फुल फॉर्म नहीं है, रोप की भी ये फुल फॉर्म नहीं है और ये सिलेक्टेबल मार्कर बिल्कुल भी नहीं है। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है यहाँ पर ये जो हमारे लिए एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस एम्पीसिलिन और टेट्रासाइक्लिन के लिए है, तो यहाँ पर ये जो है वो बिल्कुल करेक्ट है और हमसे करेक्ट ही पूछा गया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 35 है, a single strand of nucleic acid tagged with radioactive molecule is called. एक सिंगल स्ट्रैंड न्यूक्लिक एसिड है जिसको रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल के साथ में टैग किया गया, उस मॉलिक्यूल क्या बोलेंगे? वेक्टर, सिलेक्टेबल मार्कर, प्लाज्मिड और प्रोब। तो सिंपल है, उसको हम बोलेंगे प्रोब। अब ये जो लिखा हुआ है ना वो नेक्स्ट चैप्टर में लिखा हुआ है, जहाँ पे ncert के अंदर मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस लिखा हुआ है पोर्शन, तो उसके अंदर सेकंड या थर्ड पैराग्राफ के अंदर ये प्रोब वाला पोर्शन लिखा हुआ है। तो इस चैप्टर में नहीं है, वो principle biotechnology and its application वाले के अंदर लिखा हुआ है, तो आप वहां पर पढ़ सकते हो, बट क्वेश्चन यहाँ पे आया हुआ है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 36 है, for transformation micro particles coated with the DNA to be bombarded with the gene gun are made up of. Gene gun किससे बनती है? सिल्वर एंड प्लेटिनम, प्लेटिनम और जिंक, सिलिकॉन एंड प्लेटिनम या फिर गोल्ड एंड टंगस्टन। तो जो जीन गन बनती है वो गोल्ड और टंगस्टन से बनती है। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 37 पे। 37 में बोला गया biolistic gene gun is suitable for. Biolistic जो जीन गन है वो किसके लिए सूटेबल है? ऑप्शन बोला गया है disarming pathogen vector, transformation of plant cell, construction, recombination DNA by joining with the vector या फिर डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। तो सिंपल है, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ प्लांट सेल के लिए जो इंपॉर्टेंट है, आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 38 है, in genetic engineering the antibiotics are used. Genetic engineer के अंदर एंटीबायोटिक किस तरह यूज किए जाते हैं? A selectable marker to select healthy vector, a sequence from where replication start या फिर to keep the culture free of infection. तो हम जो यहाँ पर यूज करते हैं वो सिलेक्टेबल मार्कर की तरह यूज करते हैं एंटीबायोटिक्स को, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए।
ओके, नेक्स्ट हमसे क्वेश्चन पूछा गया which of the following represent palindromic sequence. Palindromic जहाँ पे जो है लेफ्ट टू राइट सेम होता है। ऑप्शन ए दिया गया G double A T T C और फिर यहाँ पे ऐसे दिए गए C C A A T G और यहाँ पे ऐसे दिए गए, फिर यहाँ पे ऑप्शन सी दिए गए और ऑप्शन डी दिए गए। तो यहाँ पर सिंपल है, जो हमने पढ़ा था ई कोलाई वाला वही है, तो हमारा आंसर बहुत आसानी से आ जाएगा। जो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस है ये फर्स्ट वाला है। ओके, आप इधर से आप रीड करोगे या फिर इधर से रीड करोगे तो ये बिल्कुल सेम होता है। चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर फोर्टी देख लेते हैं। यहाँ पे वापस ये पूछा गया given below is a sample of portion of DNA strand given based the sequence of the opposite strand is the special. वापस वही है जी ए टी टी सी और यहाँ पे three C T T A A G. यहाँ पे पूछा गया कि ये क्या चीज़ है, replication completed, deletion mutation, start codon the fifth या पैलिंड्रोमिक। तो ये पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी बहुत ही आसानी से। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, there is a restriction endonuclease called E Co R one, what does the Co part in this stand for. Species को बताता है कोलोन, सीलम या फिर कोएंजाइम या फिर कोलाई, तो ई कोलाई, तो ये कोलाई को बता रहा है। ओके चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, agarose extracted from seaweed is used in. Agarose जो जेल होती है वो किसमें यूज की जाती है, स्पेक्ट्रोफोर्मेटो स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री या फिर टिश्यू कल्चर या फिर पीसीआर या जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। तो बहुत आसानी से आपका आंसर आ जाना चाहिए, उसको हम यूज करते हैं जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के अंदर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, which of the following is palindromic base sequence in DNA can be easily cut at the base. Palindromic sequence हमें बताना है, तो फर्स्ट वाला पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस नहीं है, सेकंड वाला भी नहीं है, थर्ड वाला जी हाँ ये पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस है। ओके, और फोर्थ वाला भी पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस नहीं है। आप इसको थर्ड एंड से यहाँ से पढ़ोगे तो सी सी, यहाँ से थर्ड पढ़ोगे तो भी सी टी टी ए जी, और यहाँ पे भी थर्ड एंड से पढ़ोगे तो सेम है, और यहाँ पे भी थर्ड एंड से पढ़ोगे तो सेम है, तो ऐसा होता है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू फोर्टी फोर है, which one of the following is used a vector for the cloning gene in higher organism. Higher organism के लिए हम एक वेक्टर कैसा कौन सा यूज कर सकते हैं, बैक्यूलोवायरस, साल्मोनेला टाइफीमुरियम, राइजोबियम या फिर रेट्रोवायरस। हायर ऑर्गेनिज्म के लिए जो यूज कर सकते हैं वो रेट्रोवायरस, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है, डीएनए और RNA segment tagged with radioactive molecule is called. अभी हम पहले भी करके आ चुके हैं, फिर बता रहा हूँ, ये मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस के अंदर नेक्स्ट चैप्टर के अंदर आता है, एप्लीकेशन के अंदर वेक्टर, प्रोब, क्लोन, प्लाज्मिड, तो आंसर आएगा प्रोब। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, restriction endonuclease are the enzyme which. Restriction endonuclease enzyme में वो क्या काम करते हैं, make cut at specific position within the DNA molecule, recognize a specific nucleotide sequence for binding of DNA ligase, restriction the action of the enzyme DNA polymerase या फिर remove nucleotide from the ends of the DNA molecule. Make the cut at specific position within the DNA molecule, हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, In genetic engineering, a DNA segment gene of the interest is transferred to the host cell through a vector. Consider the following four statement first to four. In this regard, the select the correct option above which one or more of these can be used as vector or vectors. इनमें से कौन से हम एज ए वेक्टर या फिर वेक्टर्स की तरह यूज कर सकते हैं, बैक्टीरियम, प्लाज्मिड, प्लाज्मोडियम और बैक्टीरियोफेज। तो बैक्टीरिया जो होते हैं प्रोकैरियोटिक, उन्हीं से तो निकाला जाता है प्लाज्मिड, या फिर हम कर सकते हैं बैक्टीरियोफेज। तो सेकंड एंड फोर्थ जो है उनको हम एज ए वेक्टर यूज कर सकते हैं। तो सेकंड एंड फोर्थ यहाँ पे फर्स्ट को नहीं यूज करते हैं, first only, first and third नहीं है, तो सेकंड एंड फोर्थ हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है फोर्टी एट।
Polyethylene glycol method is use for, polyethylene glycol method किसके लिए यूज किया जाता है? Biodiesel production, seedless fruit production, energy production from sewage या फिर gene transfer without a vector. अगर हमें without a vector gene transfer करना तो उस टाइम हम पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल मेथड का यूज करते हैं, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है 49, which one of the following is commonly used in transferring of foreign DNA into crop plants. Plants के अंदर कौन सा ज़्यादातर हम कॉमनली वेक्टर यूज कर सकते हैं? Meloidogyne incognita, Agrobacterium tumefaciens, penicillin expansum या फिर ट्राइकोडर्मा हेर्जियनम। तो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन आप याद रखना, बहुत बार आएगा, तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 50 है, gel electrophoresis is used for. Gel electrophoresis किसके लिए यूज कर सकते हैं? Construction of recombinant DNA by joining with cloning vector, isolation of DNA molecule, cutting of DNA into fragment या फिर separation of DNA fragment according to their size. तो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में हम जो है वो डीएनए फ्रेगमेंट को सेपरेट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू देयर साइज, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 51 है, the linking of antibiotic resistance gene with the plasmid vector become possible with, ये किसके द्वारा पॉसिबल हुआ? DNA polymerase, exonuclease, DNA ligase, endonuclease. यहाँ पे बोला गया कि लिंक करना है ना हमें एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन को, तो लिंक में कौन सा आएगा? डीएनए लाइगेज के द्वारा तो हम लिंक कर पाएंगे, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है 52, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस। रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस क्या है? Synthesize DNA, cut the DNA molecule randomly, cut the DNA molecule at specific site, restrict the synthesis of DNA inside the nucleus. तो cut the DNA at specific site ये, ये काम करता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है 53। 53 में पूछा गया है two microbes found to be very useful in genetic engineering are, ऐसे कौन से दो बैक्टीरिया जो जेनेटिक इंजीनियरिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प होते हैं? Crown gall bacterium and Sino Caenorhabditis elegans, Escherichia coli and Agrobacterium tumefaciens, Vibrio cholerae and tailed bacteriophage, Diplococcus species and Pseudomonas. तो सिंपल है, ई कोलाई और एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन जो वो बहुत ज़्यादा यूज होते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 54, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस। रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस क्या करता है? Are present in mammalian cell for degradation of DNA when the cell dies, are used in genetic engine for ligating two DNA molecule, are used in vitro DNA synthesis या फिर in synthesized by bacteria as part of their defense mechanism. Restriction endonuclease जो वो एक्चुअल में जो बैक्टीरिया होते हैं उनका डिफेंस मैकेनिज्म की तरह काम करता है। ओके, और यहाँ पर ये क्या करता है, जो डबल स्ट्रैंड डीएनए होते हैं उनको डाइजेस्ट करता है, उनको कट करने का काम करता है। इसीलिए हम यहाँ पे डबल स्ट्रैंड डीएनए में बहुत आसानी से कट लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर आएगा, करेक्ट आंसर आएगा, वो आएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है 55, the Ti plasmid is often used for making transgenic plant, the plasmid is found in. जो टाई प्लाज्मिड होता है उसमें हम ज़्यादातर ट्रांसजेनिक प्लांट्स बनाने के लिए यूज़ करते हैं। तो ये कहाँ पे मिलेगा? Azotobacter, rhizobium of the root of leguminous plant, Agrobacterium या फिर yeast as a two M M plasmid. तो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है 56, The most thoroughly studied of the non bacterium plant interaction is the most thoroughly studied, जब डीप स्टडी की गई तो यहाँ पे बैक्टीरियम प्लांट इंटरेक्शन क्या है? Cyanobacterium symbiotic with some aquatic fern, gall formation on certain angiospermic by agrobacterium, nodule of the sesbania stem by nitrogen fixation bacteria, या फिर plant growth stimulation by phosphate stabilising bacteria. ज़्यादा डीप में प्लांट इंटरेक्शन के लिए नॉन बैक्टीरिया प्लांट, यहाँ पे बैक्टीरिया और प्लांट का इंटरेक्शन बताना है सबसे बेस्ट कौन सा है। तो यहाँ पे जिसको सबसे ज़्यादा स्टडी भी किया गया है तो वो होता है हमारा simple gall formation of certain angiospermic by agrobacterium. इसको सबसे ज़्यादा स्टडी किया गया क्योंकि इस पर बायोटेक्नोलॉजी भी वर्क करती है। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 57 है, which one of the following bacteria has found extensive use in genetic engineering in plants. Plants के अंदर जिसके ऊपर ज़्यादा बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिव जेनेटिक इंजीनियरिंग कर, Clostridium septicum, Xanthomonas citri, Bacillus coagulans, Agrobacterium tumefaciens. Agrobacterium tumefaciens बहुत बार आ चुका है ये। 58, which are used to join bits of DNA. DNA को ज्वाइन करने में कौन सा, ligase, primase, DNA polymerase, endonuclease, ligase, DNA ligase. Question number है हमारा 59। 59 mutant strain of T four bacteriophage R two fails to lyse the E. coli, but when the two strain R2X and R2Y are mixed then they lyse the E. coli. What may be the possible reason? एक टी फोर बैक्टीरिया जहाँ पे आर टू फेल हो जाता है ई कोलाई में लाइज करने के लिए, बट वहीं पे दो अलग अलग strain R two X and R two Y जब मिक्स करके फिर डाला जाता है ई कोलाई पे तो वहाँ पर वो पॉसिबल हो जाता है म्यूटेंट स्ट्रेन को। ऐसा क्या है, इसके पीछे रीजन क्या है? Bacteriophage transform in wild, it is not mutated, both strain have similar cistron या फिर both strain have different strain. तो यहाँ पर ये जो हमारे पास दो स्ट्रेन है R two X and R two Y, यहाँ पर इनके पास डिफरेंट डिफरेंट सिस्ट्रॉन है उसकी वजह से, तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 60 है। 60 में क्वेश्चन नंबर में पूछा गया which of the following cut the DNA from specific place, कौन सा हो सकता है? E coli restriction endonuclease first, ligase, exonuclease, alkaline. तो E coli restriction endonuclease first cut कर सकता है, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा question number 62, the maximum number of bases in plasmid discovered so far. एक प्लाज्मिड के अंदर सबसे मैक्सिमम नंबर बेसिस के कितने हो सकते हैं? मैक्सिमम पूछा है। 50 kilo base, 1500 kilo base, 5000 kilo base या 5 किलो बेस। मैक्सिमम नंबर जो अभी तक पता चला है वो अप्रोक्सीमेटली 1 से लेकर, यहाँ पे 1 से लेकर 400, 500 तक हो सकते हैं मैक्सिमम, अप टू 100 तक हो सकते हैं। तो यहाँ पे 500 किलो बेस जो है वो अभी तक मैक्सिमम पता चला और हमसे मैक्सिमम पूछा है, नॉट अ मिनिमम। मिनिमम पूछते तो यहाँ पे हम 5 भी बोल सकते थे, हमसे मैक्सिमम पूछा गया तो वो 500 आएगा। क्वेश्चन नंबर 62 है, plasmid has been used as vector because, plasmid जो वो वेक्टर की तरह यूज किया जाता है क्यों? It is circular DNA with have the capacity to join eukaryotic DNA, it can move between prokaryotic and eukaryotic, both and show replication, it has antibiotic resistance gene. Vector क्यों यूज किया जाता है? सिंपल है, इट इज सर्कुलर डीएनए होता है इसके पास, जहाँ पे कैपेसिटी होती है यूकैरियोटिक डीएनए के साथ में ज्वाइन करने के लिए, यहाँ पे इसीलिए इसको यूज किया जाता है। आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। 63 नंबर क्वेश्चन है, the process of replication in plasmid DNA other than the initiation is controlled by.
जो प्लाज्मिड के अंदर रेप्लिकेशन का प्रोसेस होता है उसको इनिशिएट करना और कंट्रोल कौन करता है, mitochondrial gene, plasmid gene, bacterial gene या फिर नन जीन। तो बैक्टीरिया के अंदर मिल नहीं मिलता है, यहाँ पे जो बैक्टीरिया का जीन होता है वो उसको कंट्रोल करता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 64 में पूछा गया था recombinant DNA is achieved by the cleaving the pro DNA by ligase, restriction endonuclease, primase या फिर एक्सोन्यूक्लियस। तो ये कॉम्बिनेशन डीएनए जो है वो क्लीवेज में कौन सा मदद करेगा, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है 65, two bacteria found to be very useful in genetic engineer, कौन से हो सकते हैं, नाइट्रोबैक्टर, एजोटोबैक्टर, राइजोबियम, डिप्लोकोकस, नाइट्रोसोमोनास, या फिर ई कोलाई एंड एजोबैक्टीरियम। तो एग्रोबैक्टीरियम और ई कोलाई जो बहुत इंपॉर्टेंट यूज हो सकते हैं, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 66 है, restriction endonucleases are, restriction endonuclease क्या है, use for in vitro DNA synthesis, use in genetic engineering, synthesize by bacteria और present in mammalian cell for degradation of DNA. तो जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर यूज होता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 67 है, the restriction enzyme are used in genetic engineering because, restriction enzyme को हम जेनेटिक इंजीनियरिंग में यूज करते हैं, क्यों, they can cut DNA at specific base sequence, they are nucleases that cut DNA at variable site, they can degrade harmful protein या फिर they can join different DNA fragment. तो they can cut DNA specific base sequence में कट कर सकते हैं, इसलिए उसका यूज किया जाता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं 68। 68 हमारा जो है वो neet में क्वेश्चन आ चुका है। यहाँ पे टॉपिक है process of recombination DNA technology, और यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है वो आ चुका है हमारा neet 2020 के अंदर। मैच द कॉलम है, यहाँ पे दिया गया Bacillus thuringiensis, Thermus aquaticus, Agrobacterium tumefaciens, Salmonella typhimurium, cloning vector, construction of first rDNA molecule, DNA polymerase या फिर क्राइजिन। तो हमें यहाँ पर बताना है कि बिल्कुल सही मैच द कॉलम कौन सा आएगा। तो सिंपल है, बेसिलस थुरिंजिएंसिस के अंदर अलग अलग टाइप के जीन्स होते हैं जिन्हें हम क्राई प्रोटीन बोलते हैं, क्राई वन, क्राई टू ऐसे करके, तो वो इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्ट हमारा चला जाएगा फोर्थ के साथ में। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं Thermus aquaticus. Thermus aquaticus DNA polymerase जहाँ पे पीसीआर रिएक्शन होती है वहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि वहाँ पे टेम्परेचर बढ़ जाता है, इसलिए यह काफ़ी स्टेबल होता है। तो बी जो है वो थर्ड के साथ चला जाएगा। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन किस लिए यूज हो रहा था, क्लोनिंग वेक्टर हायर प्लांट्स के अंदर, तो वहाँ पे हमारा सी जो फर्स्ट के साथ चला जाएगा। तो साल्मोनेला टाइफी सिंपल है, construction of first R DNA molecule के साथ चला जाएगा। फर्स्ट जो है हमारा फोर्थ के साथ जाना चाहिए, ऐसा हमारे पास केवल एक ही ऑप्शन है, बी थर्ड के साथ, सी फर्स्ट के साथ, डी सेकंड के साथ, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं 69 neet 2019 का है। DNA precipitation out of a mixture of biomolecule can be achieved by the treatment with. DNA precipitation हम किस मॉलिक्यूल के द्वारा, chilled chloroform, isopropanol, chilled ethanol या फिर methanol at room temperature. Pure NCERT based है ये, यहाँ पे हम किसका यूज करते हैं, चिल्ड इथेनॉल का, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 70 है, Which one of the following equipment is essentially required for growing microbes on a large scale from industrial production of enzyme? Enzymes को अगर इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन करना है हमें तो वहाँ पे हम कोई चीज़ का यूज़ करेंगे, बायोरिएक्टर का, बीओडी इंक्यूबेटर का, स्लज डाइजेस्टर या इंडस्ट्रियल ओवन। तो बायोरिएक्टर का यूज़ करेंगे, आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 71 है, The correct order of steps in PCR reaction, polymerase chain reaction के अंदर बिल्कुल करेक्ट सीक्वेंस कौन सा है? Extension, denaturation, annealing, annealing, extension, denaturation, denaturation, extension, annealing, या फिर डीनेचुरेशन, एनिलिंग और एक्सटेंशन। करेक्ट है, सबसे पहले जो होता है वो होता है डीनेचुरेशन, तो ये तो सिंपल है। देन उसके बाद एनिलिंग होता है एंड देन होता है एक्सटेंशन, तो हमारा आंसर आ जाएगा option D. Question number 72, the process of separation and purification of express protein before marketing is called. वो प्रोसेस जहाँ पे हम सेपरेशन करते हैं, प्योरीफिकेशन करते हैं बिफोर मार्केटिंग, उसको क्या बोला जाता है? Downstream, bio processing, post production या फिर अपस्ट्रीम, तो उसको बोला जाता है डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 73 है, stirred tanks bioreactor have been designed for. Stirred tanks किसके लिए बायोरिएक्टर के अंदर किस लिए यूज किए जाते हैं? Purification of product, addition of preservative to the product, availability of oxygen throughout the process और ensuring anaerobic condition in the cultivation. Pure साफ साफ ncert में लिख रखा है, स्टीयर्ड टैंक क्या करते हैं? Availability of oxygen throughout the process के टाइम पे वहाँ पे ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी करवाते हैं। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 74, which of the following is not a component of downstream process. Downstream process का कौन सा कंपोनेंट नहीं है? सेपरेशन, प्योरीफिकेशन, प्रिजर्वेशन और एक्सप्रेशन। तो सेपरेशन और प्योरीफिकेशन तो अभी अभी हम पढ़ के आए थे कि वो बिल्कुल होता है एक क्वेश्चन के अंदर। प्रिजर्वेशन फिर उसके बाद उसको प्रिजर्व किया जाता है, एक्सप्रेशन यहाँ पे डाउनस्ट्रीम का प्रोसेस नहीं है, तो आंसर आ जाएगा option D, it is not a component of downstream process. Next हमारा क्वेश्चन नंबर है 75, the Taq polymerase enzyme is obtained from. जो टेक पॉलीमरेज एंजाइम होता है उसको किससे ऑब्टेन करते हैं? Bacillus subtilis, Pseudomonas putida, Thermus aquaticus या फिर थायोबेसिलस फेराडोक्सिन्स। तो थर्मस एक्वेटिकस से हम यूज करते हैं, उससे यहाँ पे ऑब्टेन करते हैं, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 76, the analyse of chromosomal DNA using the southern hybridization technique does not use. वहाँ पे हम किस चीज़ का यूज नहीं कर सकते? Electrophoresis, blotting, auto radiography, PCR. PCR का वहाँ पे यूज नहीं होता, वो तो पॉलीमराइजेशन के लिए यूज होता है। हमें वहाँ पे क्रोमोसोमल डीएनए को एनालाइज करना है, साउथर्न हाइब्रिडाइजेशन के अंदर तो ये बिल्कुल भी यूज नहीं होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 70, in vitro clonal propagation in plant is characterized by. In vitro clonal program करना अगर प्लांट्स के अंदर तो वहाँ पे क्या क्या यूज कर सकते हैं? PCR, RAPD, northern blotting, electrophoresis and HPLC या फिर माइक्रोस्कोपी। तो वहाँ पे जो हम यूज़ कर सकते हैं वो पीसीआर एंड आरएपीडी होता है। अब आरएपीडी की फुल फॉर्म क्या होती है? Random amplification of polymorphic DNA, random amplification of polymorphic DNA, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। ओके, तो इन दोनों का यूज़ करते हैं और पॉलीमराइज चेन रिएक्शन हमें पता है, तो ये यहाँ पे आंसर आएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है 78, which of the following is not a correctly match for the organism at cell wall degrade enzyme. Cell wall की डिग्रेड एंजाइम में कौन सा करेक्टली मैच नहीं है? Algae, methylase, fungi, chitinase, bacteria, lysozyme and plant cell cellulose. Plant के अंदर लाइसोजाइम होता है, सॉरी सेलुलोज होता है, तो वहाँ पे सेलुलोज हो सकता है। बैक्टीरिया के अंदर लाइसोजाइम बिल्कुल करेक्ट है, और फंजाई के अंदर काइटिन की भी होती है, काइटिन, पर एल्गी के अंदर हमने कहीं भी, भी मिथाइल से ऐसा कुछ नहीं देखा है, तो ये जो लिखा हुआ वो इनकरेक्ट लिखा हुआ है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है 79, during the process of isolation of DNA chilled ethanol is added to. इसका जो क्वेश्चन बनाया वो आंसर किया था और आंसर है वो क्वेश्चन किया था, पीछे करके आए। Precipitate DNA, break open the cell to release DNA, facilitate action of restriction enzyme, remove protein such as histone. DNA को प्रेसिपिटेट करने के लिए हम जो चिल्ड इथेनॉल का यूज करते हैं, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 80 पूछा गया है, PCR and restriction fragment length polymorphism are the method for. जो आरएपीडी है और पीसीआर है वो किसके मेथड है, हम उनको क्यों यूज करते हैं? Study of enzyme, genetic engineering, DNA sequence या फिर डीएनए जेनेटिक फिंगर प्रिंटिंग के लिए यूज करते हैं। तो हमें यहाँ पे बताना है कि हम उनका किस लिए यूज करते हैं, तो उनको हम जेनेटिक फिंगर प्रिंटिंग पे यूज करते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 81 है, which one is a true statement regarding the DNA polymerase used in PCR. True statement बताना है। It is used to ligate introduce DNA in a recipient cell. It serves as a selectable marker. It is isolated from a virus. It remain active at high temperature. PCR के अंदर जो ट्रू स्टेटमेंट बतानी है वो सिंपल सी है कि यहाँ पे हाई टेम्परेचर पे भी ये एक्टिव रहती है, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 82 है, the figure given will show A B C of the polymerase chain reaction, select the correct option given. तो यहाँ पे हमें ये फिगर दी गई है और मैच द कॉलम है। तो यहाँ पे हमसे बोला गया ये ए है, ये बी है, ये सी है, तो ये पीसीआर के सीक्वेंस है। ए वाला हमारा हो जाएगा डीनेचुरेशन, बी वाला हो जाएगा एनिलिंग और ये होगा हमारा हो जाएगा एक्सटेंशन। तो सिंपल है, अब देख लेते हैं। सबसे पहले तो ए डीनेचुरेशन होना चाहिए, बी डीनेचुरेशन नहीं होगा हमारा, ओके, और बी हमारा होगा एनिलिंग, सी एक्सटेंशन है, ये बिल्कुल करेक्ट है, और ए जो है वो एनिलिंग है, जी नहीं डीनेचुरेशन है। तो यहाँ पे हमारे दो ऑप्शन तो वैसे ही चले जाते हैं, हमारे बचते हैं बी और सी ऑप्शन। अब बी और सी में देख लेते हैं क्या चीज़ें हैं और क्या नहीं है। Denaturate at a temperature of about 50 degree, ये बोल रहा है कि डीनेचुरेशन यहाँ पे हो जाता है अबाउट 50 डिग्री, ऐसा बोला जा रहा है। नेक्स्ट हमारा ये बोला जा रहा है कि यहाँ पर extension in the presence of heat stable DNA polymerase. तो देखिए डीनेचुरेशन जो होता है वो टेम्परेचर अबाउट 50 नहीं होता, यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली 90, मोर देन 90 डिग्री सेल्सियस के आसपास टेम्परेचर होता है। ओके, नॉट अ 50 डिग्री, ये गलत है। यहाँ पर यहाँ पर एक्सटेंशन के लिए बिल्कुल सही है, in the presence of heat stable DNA polymerase, जिसको हम टेक पॉलीमरेज भी बोलते हैं, यहाँ पर उसी के द्वारा प्रेजेंस के द्वारा एक्सटेंशन की जाती है। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, लास्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83 है, stir tank bioreactor have been designed for, किसके लिए डिजाइन किया गया? Additional of preservative to the product, purification of the product, ensure anaerobic condition in the culture, या फिर availability of oxygen throughout the process. ऐसा क्वेश्चन हम पहले भी कर चुके हैं, availability of oxygen throughout the process के लिए जो है वो स्टीयर टैंक बनाए गए थे बायोरिएक्टर के अंदर। तो ये सब कुछ था इस वीडियो को। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।